यहाँ पर आगे में मैं यही समझाना चाहूंगा जिसमें औरविंदर सर की बातों को भी मैं add-on कर रहा हूं कि पिछले बहुत सारी zoom call में हम इस बात को विचार रहे हैं, मान रहे हैं, समझ रहे हैं कि जिस तरीके से हमें आगे बढ़ना चाहिए एक ecosystem में, उसका वाजिफ तरीका हम लोगों ने ढूण लिया है और क्योंकि बहुत सारे लोगों का domain ही सिर्फ networking से distribution का है, बहुत सारे लोग आज भी अलग-अलग platform में किसी भी तरीके से अपने आपको फसावा महसूस करते हैं, या जो अपर ecosystem के तहत valuation मिलके उसका liquidation process होना चाहिए, वो नहीं समझ पाते हैं मैं तमाम लोगों को फिर से यहाँ पर याद दिलाना चाहता हूँ, हमने अपनी वाइज़त Alvan blockchain पे 96% काम पूरा कर दिया है, कुछ 4% काम रह रहा है, जिसमें यहाँ पे open source में कोई भी developer आके अपना API documentation करके contract verify करके smart contract को यहाँ पर डाल सकता है, उसके साथ साथ अगर इसके resources हो, charts हो, top statistics हो, directory हो, API documentation हो, या testnet हो, या minnet हो, उन तमाम तरीके से यहाँ पर usable है, मुझे ऐसा लगता है, अगले 2-3 हफते में इसको हम proper testnet और minnet को कर देंगे, जिसमें ये open source में किसी के भी लायक होगी, इसका मतलब क्या है, दोस्तों, blockchain एक ऐसी technology है, जिसका cryptocurrency एक use case है, उस यूज केस में क्योंकि बहुत सारे मनते हैं, और अबिका भी रहे हैं, कि यहाँ पर कुछ ही पैसे लगा के करोड़ों पर भी बनाता है, लेकिन तमाम चीजों के बीच है, सिर्फ holding capacity है, और उसके पहले वहाँ पर as a valuation capacity है, इन दोनों के बीच में एक liquidity का program होता है, जो कही न जानते हैं, या और तरीके से direct investment के माध्यम से जानते हैं, या इनके ETF सब्सक्राइब के माध्यम से जानते हैं, और मांत तरीके जानकारी सैक के दूसार या दूसरी इंट्रीज के दूसार हमें या सुनाई देती है, सर माफी चाहता हूं, आपकी आवाज में थोड़ा सा disturbance है, तो मैंने दूसरी के से कन्फर्म किया, वहां में लिच है, अभी ठीक है, तो बहरा में यहां पर ही ना जाओं कि मांसे प्रॉप्ट इको सिस्टम को बनाते बनाते हमारी नहीं सर की वाइस जो है वो क्लियर नहीं है, तो दोस्तों सर ने रिजाइन किया है अभी तो जो बातें सर ने की उसको थोड़ा सा कंटीव करते हैं और सर अगर कंफर्टेबल लोंगे तो अपने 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 अपनी ब्लॉक्चेन का यहां पर डवलमेंट कर लिया है, L1 चेन के साथ साथ हमने L2 का डवलमेंट कर चुके हैं इस पे हमारी गिटब पे टेस्टिंग चल रही है और L1, L2 के दोनों के सोजनने हम बहुत तेजी से एक मिक्स चेन लाने वाले हैं। मैंने सभी लोगों को बता रखा है कि यहां पर हम जिस गती से चल रहे हैं वो प्रॉपर एक वाजिव एको सिस्टम के तहत है और इसके साथ साथ हमने अपनी ओन चेन के लिए एक प्रॉपर एको सिस्टम खड़ा कर लिया है जिसका नाम वाइसकेल है। आप तमाम लोग इसको अलग अलग तरीके से देख रहे हैं। मैं चोटी सी यहां चलक दिखा देता हूं वाइसकेल वर्जन वन पॉइंट जीरो यहां पर लाइव होने जा रहा है। इसमें क्रॉपो अनेवी की पोडेक्स हमारे तियार हो गई हैं बाक्टेस्टिंग हो गही है। अस्टेट्जी की जो हमारी टीम है उसने पिछले गट चार साल की की बैकट्टेस्टिंग करके क्रॉपल इनडेक्सफंड भी बनाए हैं। तो दोस्तों चाहे आज Ethereum protocol हो, Tron protocol हो, जा फिर Matic protocol हो या कोई और, शारे ही protocol की अंदर एक वाजिफ liquidation का, एक वाजिफ staking का, एक वाजिफ उनके साथ साथ ऐसा network तियार किया गया है, जिसमें 24 by seven वो अपनी ecosystem को liquidity दे सकते हैं, हमने अप आई स्केल को खड़ा कर लिया है और यहां पर दो चैनल के नुसार जिसमें हम सब आते हैं एक दूसरा चैनल है डारेक्ट सेल्स फोर्ट जिसको हम डवलप कर रहे हैं और टेंटेटिव यहां एक जनवरी से उसको लागू करेंगे जी हां मैं इस तमाम तरीके से बताना चाहता हूँ पहले भी प्लानिंग के तहट हमने बताया है कि हम यहां पर वाई स्केल को हिंदुस्तान का एक पहला डेफी सिस्टम करने जा रहे हैं जिसमें विदाउट नेटवर्किंग विदाउट एमलम एक ऐसा सिस्टम खड़ा हो च जागते हैं और जिन लोगों के पास अपने घर में लगभग 60% से लेकर 10% यानि की चॉइस आपकी है परसेंट से लेकर 10% पैसा घर पे ले जा सकते हैं उसके अलावा लगभग आपको यहां कमीशन के तौर पे और उसके साथ-साथ-स नायुए-सड़िटी कमाने का मौका तो मैं वो ही सभी को याद दिलाना चाहता हूँ कि दोस्तो हमने एक blockchain का निर्मान कर लिया है enterprise या उसके साथ-साथ private blockchain का development के लिए L1 हमने choose करी है जिसमें आने वाले समय में हम अपनी L1 chain के उपर तकरीबन 12-15 project अलग-अलग लोगों के साथ integrated करने जा रहे हैं इसमें से एक project हम हमारा integration में चल रहा है तीन हफते में जूम का जितना भी माध्यम है वह हमारा वैब 3 या वैब 3.0 वालेट कनेक्ट के थ्रू होना श्रू हो जाएगा उसके साथ-साथ-सके हमारा अपना ओन प्रोजेक्ट है जो वैब 3.0 के ऊपर हम डे-बाई-डे या पर डवलप कर रहे ह और इन दोनों के साथ-साथ तक्रीबन 10-12 प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो 11 चेन पे आने के लिए ततपर है इनके साथ-साथ जितनी भी कम्यूनिटी है हमारी उनमें से जितने भी डैफी एडवाइजर बनके इन्वेस्टर को लेके आना चाहते हैं और इस प्रोटकॉल के माध् सब्सक्तार मॉडल हमने स्टेकिंग के ऊपर बनाया है तमाम तरीके से सभी को यहां बताना चाहता हूं कि लगबग 25 तारीक से 27 तारीक के बीच में किसी भी दिन हम अपना क्रेप्टो एने भी लॉंच कर देंगे और इसके साथ-साथ फिक्स्ट रिटन के हमारे एक तारीक से यहां पर इस बात की समझधारी का आगान करता हूं, रिक्वेस्ट करता हूं, प्रातना करता हूं कि दोस्तो हम बहुत अच्छी कंडीशन में एक अपने डोमेन को लिए वे हैं जिसको डिस्ट्रिबूशन मॉडल के तहत नेटवर्किंग आप लोग समझते हैं लेकिन य वाइज़त प्रोटकॉल के जितने भी तमाम वाइज़त हैं, उनके वाइज़त का एक बीज डॉलर के हिसाब से पैसा घर ले जा सकेंगे, सबी लोग सब्तंतर हैं, सबी लोग कहीं पे भी काम कर सकते हैं, लेकिन वाजीव इको सिस्टम जो हम तयार कर चुके हैं, जिसको कर लिया है, और आने वाले 6 मीने के अंदर में गैरंटी के सब्सक्राइब कर दूँगा, इस टेकिंग में अगले की मिटिंग है, उसमें मैं PPT रिविल कर दूँगा, इस टेकिंग के जितने भी डिजाइन्स हमारे डवलप हो चुके हैं, वो डिजाइन्स को रिविल कर दूँगा, और तमाम तरीके से जो वाइजर कम्यूनिटी है, उसको यह आगान करता हूँ, जितने लोगों के पास वाइजर लेके, इन्वेस्टर को यहाँ पे लेके आएंगे, वो सारा पैसा वाइज़त का अपने घर ले जाने के योग्ये होंगे, तो आज के दोस्तों मिटिंग इतने ही है, अगले संदे के मिटिंग बहुत इंपॉर्टन है, जिसमें स्टेकिंग की एक पीपीटी में लोगों हमाँ पर लॉच करूंगा, उसके साथ साथ महां पर मैं जितने स्टेकिंग के डिजाइन हसको रिवेल करूंगा, और इसी बीच में हमने लिट हो चुका होगा, तो आज के लिए थना ही थैंक यू सारे बाटे जो है है, आज आजście जो हैं शुमझ में और अ बहुत सारी आज बाते जो है उसमें वाइस डिस्टी डिस्टिवेंस था लेकिन चुकि पिछले तीस एक महीने से लगातार इन मिटिंग को हम अटेंड कर रहे हैं तो कम से कम यह अंदाजा लगा सकते हैं कि अगला शब्द क्या होगा वह बातें क्या होंगी वह टेक्नालोज सबसे इंपॉर्टन चीज यह है कि आज यह बोला गया कि देखिए जितने भी लोग यहां पर हैं सब ज्यादा तर नेटवर्किंग से कोई ना कोई चीज का डिस्टिब्यूशन करते चले आए हैं चाहे वह प्रडुक्त का हो चाहे वह डिजिटल प्रडुक्त का हो अब य जब तोकन था तो उसने अपनाया था कि कैसे भी करके हमें आई सीओ लेकर के नहीं आना हमें एड्रॉप नहीं देना एड्रॉप दिया इनफेक्ट लेकिन सबसे ज्यादा मेजर पार्ट किसका होगा डिस्टिब्यूशन का तो एक तरीका यह अपनाया गया और उसमें सहार लेया गया ऐसे लोकों का तो पहली चीज सब नहीं जया कि दूस्य कर दिया गया इसका मतलब यह कि कोई भी वेक्ति अपना कोई भी प्रोजेक्ट अगर ले करके आना चाहे स्मार्ट कॉंट्रेक्ट के माध्यम से तो वह ब्लॉक्चेन पर ला सकता है दोस्तों एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कई लोग इस चीज़ को जानते भी हैं कई भाई कोई भी टोकन या को खरीदा क्यों जाए तो नॉर्मली एक बेसिक फिंकिंग यह है कि उसे खरीद लो भविश में भाव बढ़ेगा और बेस दो बस इसके अलावा और कोई नहीं लेकिन जब कोई ब्लॉक्चेन का निर्मान होता है उस ब्लॉक्चेन के ऊपर कोई को कहां पर है तो उस पर्टिकुलर कोई का इस्तमाल कहां पर है उसके लिए यूज केस खड़ा करना पड़ेगा ना तो वाइस के हमारा वो दूसरा यूज केस है और यह जो स्मार्ट पॉंटेट इनेवल किया अपिया के माध्यम से कोई भी वेक्ति जा सकता है तो वहां पर कोई वेक्ति अपना खुद का कॉइन या खुद का टोकन कुछ भी ले करके आना चाहें तो ला सकता है लाएगा तो उसके लिए पूल खड़ा करेगा उसको परेलेल हमारे जो बेसिक नेटिव कोई ने वो चाहिए होंगे तो अल्टीमेटली क्या होगा इन वाइज कोई की खपत होना शुरू होगी यानि इसका यूज के बढ़ेगा तो एक तो स्मार्ट कॉंट्रक्ट के माधियम से बहुत बड़ी घोशना है कि अपी ऑपन सोर्स इनेवल हो गया आज और दूसरा वाइसके चली रहा है यह हमारे यूज केस है एक्चुली देखा जाए तो ठीक ह और इसके अलाबा जो वाइसके जो हमारी वाइचेन का परिफरियर प्रोड़क्ट है उसका वन पॉइंट जीरो भी लॉंच होने को है और सरका कहना है कि 25 से 27 तारीक के बीच में लॉंच कर देंगे जिसमें एनवी बेस्ट जो प्रोड़क्ट है वो जो टीम है पीछे से ज लॉंच हो चुकी है तो सभी को बहुत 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 बढ़ाई हो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों यह और इसको नहीं भूलना है कि हमारे वाइज़ेट के नहीं वाइज़ेट अगर आपके दिमाग में कि वाइज़ेट भूल जाइए हम लोग वाइज़ेट हम लोग ब्लॉक्चेन के अंदर है उसका एक प्रॉडक्ट यह समझ लीज़े कि वाइज़ेल है तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है और वाइज़ेल पर कुछ मुझे थोड़ा वह समझ में आया कि जनवरी की एक तारिक से कोई डेफी प्रोटोकॉल भी लॉंच होने को है जिसमें थोड़ी से आवाज उस समय ग्लिच कर गए तो मैं समझने नहीं पाया दोस्तों अब दूसरी बात यह है कि लवन का वाइज़ेट जिन लोगों के पास है तो यह हमें जानकारी मिली कि भाई देखो लवन का वाइज़ेट आपके पास है तो जो स्टेकिंग आपते की मिटिंग को हमें नहीं करना है अगला पॉइंट यह था कि जो भी लोग में काम कर रहे हैं वह अपने अपना रेफरेल करके कम्यूटी प्रेट करें जो कम्यूटी क्रियेट हो रही है इस चैंज नहीं होगा तो यह इसको हलके में लेने की कोशिश मत किजिए जित सब में भी आपको एक जैसा रहना है और राफरेल के रूप में क्या मिलना है राफरेल के रूप में तीन चीज़े मिलनी एक तो जो एल्टू ब्लॉक्चेन का रैप्ड आपको वाइज़ है वो मिलेगा और दूसरा आपको युजिटी आइनार जैसा भी आप अप प्रोड़ वाइस्किल का प्रोड़क्ट है 31 जुलाई इसका अंतिम दिन है एक अगस्त को फिक्स एपी वाई के दूसरे प्रोड़क्ट मिलेंगे डेफिनिटली वह आज से ज्यादा रिटन देने वाले डेफिनिटली नहीं होंगे दोस्तों और जो लोग इस टेकिंग का अंतजार कर र ग्यारा पच्पन पे ही आपको जो इस्टेकिंग की पीपीटीज हैं डिजाइन से उसके फ्लाइर्स हैं वह आपको मिल जाएंगे और दोस्तों क्या महत्तुपूर्ण इंपॉर्टेंट जोड़दार शांदार सुपर फ्लाइर्स बनते हैं हमारे वाइसकेल के वाइसेद क चाहिए आप अगर इंस्टा पर फॉलॉवर नहीं हैं अपको अगर लगता है कि यह दो डेड़वी सो दोसो लोग ही हमारे सिस्टम में है और यह काम कर रहे हैं तो जरह एक बार इंस्टाग्राम पर घुमके आईये देखिए कितने फॉलोवर्स हैं आप वहाँ पर देखे यह सारी चीज़ें नहीं करता जो वाइश केल वाइचेन सुरू से करता चला आया है तो यह जो सोच है यह जो जजबा है यह जो लड़ने की शक्ति है और यह जो हम लोग सब एक तरीके से साथ में लगे हुए हैं इसके लिए सर को बहुत-बहुत साथ हुआ धन्यवाद की ल मैं दो-चार मिनिट बोलता हूं मुझे मालूम है कि आप लोगों का समय बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों एक चीज़े है इंपॉर्टेंट में की इंडोनेशिया ने अपना ऑफिशियल क्रिप्टो एक्सचेंज लाइव किया है एक देश जैसे हमारे आप इसी चलता है ऑफिशियल अलाकि प्राइवेट ही है लेकिन अल्टिमेटली बैक्ट बाय गॉवर्मेंट है बैक्ट बाय रेगुलेटरी है उसी तरीके से इंडोनेशिया में ऑफिशियल क्रिप्टो एक्चेंज को लाइव किया है दोस्तों नाम उसका है बाइपी डबल प इबी टी आई अगर आप चाहें तो जाके गूगल पर देख सकते हैं ठीक है और एक इंपॉर्टेंट चीज यह है कि जिसको बोलते हैं जो अक्सर हम लोग मिटिंग में भी सुनते हैं कि अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको आपका समय लगाने के साथ साथ जो आप मनी सारा साल तीन महिने बाद पिछले हफते रियक्टिवेट हुआ है यानि सोच यह कि एक विक्ति जिसके पास 1037 विटकॉइन हो हमारे और आपके पास में 1.37 हो अरे छोड़ो भाई 1.137 होना तो भी हम रोज खोल खोल करके देखें कि आज यह कितना हुआ यह कितना हुआ यह कि पास पैसेंस है तो डेफिनेटली उनको नेचर भी पे करता है यह और वी साथ में नेगेटिव क्या है और बिए वी पॉजिटिव है मैं आपको बताता हूं लॉजिकली कि क्या क्रेंद की जो करेंसी है उसकी वैल्यू बहुत हाए और यह डिजिटल ट्रांजिक्शन से उसकी वैल्यू कहीं न कहीं करेंसी की गिरने लग गई थी तो उसने इसको भापते हुए अपनी कंट्री में इस तरीकी के ट्रांजिक्शन को बैन किया है दोस्तों यह इस बात का जो तक है कि आने वाले समय में जो डिजिटल फॉर्म है करेंसी का यह कितना जाला चलेगा इवन दो कि CBDC भी वहाँ पर बंद कर जया गया ऐसी खबर है और वर्ल्ड का सबसे अमीर विक्ती एलन मस्क उन्होंने अपनी कंपनी अपनी वेबसाइट टेसला पर विटकोईन और डोजी कोईन में पेमेंट लेने के लिए अपने एड् दोस्तों एक आखरी चीज जो पिछले हफ्ते में हुई वह यह कि यूएस का हाउज ऑफ रिपब्लिक जो है उसने क्रिप्टो के लिए एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क दिया है कि इस तरीके से यह होना चाहिए और आने वाले समय में एक रेगुलेटर क्रिप्टो क्रिप को फॉलो करते वहां भी काम कर सकते हैं यह سंब से पहले अपना जो फ्रेमवर्क है अभी से उसकी जो प्लेंट है मजबूत करते हुए आगे बढ़ना है आज के लिए तना ही थैंक्यू वेरी मच्छ अगले हफ्ते दिन दोपहर 11 बच के पच्छ पर फिर से मुलाकास होगी तक तक के लिए थैंक्यू वेरी मच्छ